हलो फ्रेट्स, वल्कम चुमाचाल, मैं सारिता और आज आपके लिए लेक्याएं हल्ति का फेस पैक हल्ति करेगी आपके चहरे के दाग धबों को दूर क्योंकि अगर निकरे चहरे पर एक भी धाग पड़ जाए तो आपके चहरे की रोना कम हो जाती है, खराब हो जाती है अगर आप भी ऐसी समस्या से परिशान हैं तो मैं आपके लिए लेक्याएं हल्ति का फेस पैक जो आपके दाग धबों को दूर करेगा हल्ति के अंदर अंटिबैक्टिरल गुण होते हैं और हल्ति हमारे किचिन के मसालों में से एक है आयर्वद में इसको एक औश्दी की रूप में माना गया है क्योंकि इसके अंदर अंटिबैक्टिरल गुण होते हैं और अपने अंटिबैक्टिरल गुण के कारण ये बैक्ट्रिज्स को खतम करता है और आपके स्किन के दाग धबों को दूर करता है और जितने परेशानियां या आपस स्किन पर सब को दूर करता है अपने अंटिभेक्टार्य घुन के कारण तो चली मैं homem को बताती है कि कैसे हल्दीं आपके चहरे के दाग धब्बो को दूर करें तो फ्रेंट मैं अपना face pack बनाने कलिए 2 चीज़ करिए यूज फर्स्त मैं रहे हूं हल्दी पाउलर आप कस्तूरी लए सकते हैं अगर आपके पस नहीं हो तो आप गर के अल्धी भी यूज कर सकते हैं मैंने कस तूरी हलती लिए इससे में वन स्पून कस तूरी हिले और इसमें याय करूँगी कर्ट ये ये इसमें ये शाहते insights मिक्स करके बेस्ट आफ वर बनाले इसको इससे थोड़ा से म।क करकल ऊकश इस सरसे इसने कुफ़ disputes बार करके पेस्ट बनाने ज्यादा पतला भी आपको नहीं करना है और ज्यादा थिक भी आपको नहीं करना है यह पेस्ट बर्गर इस तरह से रेडी हो गया है इतना थिक आपको रखना है हल्दी केंद एंटिबैक्टिर गुड होते हैं जो एंटिबैक्टिर गुड के कारण आपके skin के जितने diseases होती है, skin की परिशानी होती है, उनको help करता है कम करने में, और दही के अंदर calcium और vitamin C होता है, जो आपकी skin के texture को निखाने में help करता है, और दही आपके skin को detoxified करता है, और आपके skin को naturally glow बनाता है, तो मैं आपका एप्रिकेशन इस तरह से बताती है या तो इसको आप फेस्ट पैक की तरह लगा के रख सकते हैं 15 अगर आप इसको स्क्रबिंग करना चाहते हैं तो स्क्रबिंग भी कर सकते हैं इस तरह से आप देख कोई की तरह से आप लगाएं इसको आप नेक पर भी लगा सकते हैं, अगर आपकी डाक सकल्स हैं, तो उसको भी रिमूव करने में आपकी हेल्प करेगा इसको आप 15 मिنट इस तरह से छोड़ सकते हैं, और 15 मिनट के बाद आप हलके से गुंगिने पानी से इसे वाश कर लें अधरवाइस आप इसको इस तरह से लगाने के बाद पांच मिट छोड़ें और इसको इस तरह से हलके हाथों से इस तरह से मसाज करें अगर आपके डाउन साइड और अपर साइड तो आप इसको यहां बर भी रिमूब कर सकते हैं बहुत हलके हाथ से रिमूब करें देखें मै उसके यहांपर डाग सख्ष्र हो जाते हैं यहां पर और यहां पर तो इनको हलके हाथ से अब रिमूब करें और आपकी टानिंग को रिमूब करने में भी वहीं हेल्प करेगा इस तरह से आप इसको करते जाएं और दस से पंदराम रट के बाद आप अपने फेस को इस तरह से हलके हाथों से इस तरह से कर सकते हैं पर फेस्ट पर फेस्ट वाश कर लिया और इस तरह से आपको ग्लो देखने को मिलेगा आप इसको यूज करके देखिए आप दो से तीन दिन में फरक मैसूस करने लगेंगे क्योंकि आपके दोनों इंग्रीडिंट्स नाचुल है तो आपके फेस पर कोई साइड एफेक्ट न को मिलेगा वीड़ो अच्छे लगए तो लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चानल को थाइंक यूँ